नमस्कार, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज मैं एक बार फिर colonel Mohinder Sahni, retired from army medical corps, stress management के सब्जेक्ट को आगे बढ़ाते हुए आपके सामने प्रस्तुत हूँ। पहले मैंने सिर्फ आपको बताया कि stress क्या है, क्यों होता है, और थोड़ा सा मैंने उसके ऊपर लाइट डाला कि how can we overcome it. आज थोड़ा मैं डिटेल में जाऊंगा, how we can happily manage stress in our life. सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि stress हुआ क्यों। Can we find the cause? पाँव में कांटा चुभा है, कांटा चुभ गया, कांटा चुभ गया, पैर में दर्द हो रहा है, चला नहीं जा रहा है, मेरे को तकलीफ हो रही है, भाई कांटा तो निकालना पड़ेगा। आपको बच्चे को बुखार हुआ है, फीवर हुआ है, फैमिली stress में है। अब आप घर में बैठे बुखार हो गया, बुखार हो गया, बुखार हो गया, हे भगवान मदद करो, तो बुखार तो नहीं ठीक होगा, doctor के पास ले जाना पड़ेगा। Leave it to the doctor. और doctor सिर्फ पैरासिटामोल दे के, yes let me come to the point के क्या पैरासिटामोल ही सिर्फ उसका इलाज है? उसके तह तक जाना पड़ेगा। क्या वो मलेरिया है, क्या वो टाइफाइड है, क्या वो कोरोना है? इलाज तो असली जड़ तक जाने से ही। इसी तरह से stress को समझना बहुत जरूरी है। आपको ज़्यादा ऑफिस का stress है, so please just sit for some time, find the priorities in your life कि what job is more important to you, make a priority, पहले उसके ऊपर फोकस कीजिए, then priority two, priority three. Okay, make a time table, go according to that, make the things easier, time management. फिर मैं ये कहता हूं कि चलो कुछ stress ऐसे हैं लाइफ में जिनका सॉल्यूशन है, कुछ stress there is no solution. Example, somebody loses a close friend or a family member, what to do? You can't bring back the family member. अब एक सॉल्यूशन है कि आप, यस, दर्द होगा, दिल में टीस उठेगी, बहुत तकलीफ होगी, कब तक? Time is a great healer, that is a well old thing. Aahista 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 Aahista, but क्या ये तो नहीं कि इसने उस कहावत को झूठा कर दिया and that stress has totally overtaken you, it has totally change your personality, you have become nervous, you have become fearful, you have become not concentrating on your work.
आपको डिप्रेशन हो गया, आप उदास हो गए, तब it is a real bad situation. उसके लिए ओके, छोटे छोटे मैं सिंपल आपको देता हूं। क्या ये लॉस सिर्फ आपका पहली बार हुआ है? मुझे एक छोटी सी स्टोरी याद आती है महात्मा बुद्ध की, जब उसके पास एक मदर रोते हुए जाती है कि आप तो बहुत बड़े भगवान की तरह हैं, संत हैं, मेरा बच्चा मर गया है, तो प्लीज़ इसको आप जीवित कर दीजिएगा। तो महात्मा बुद्ध बहुत स्माइल से, बड़े शांत स्वभाव से उन्होंने बोला, माई कर सकता हूँ, ठीक है ना, मैं भगवान की तरह हूँ, कर सकता हूँ। तुम ये सात घरों में जाओ और वहाँ से अनाज लेके आओ, ऐसे घरों में जाओ जहाँ कभी कोई डेथ ना हुई हो। और वो लेडी, सारी दुनिया उसने छान मारी, कोई ऐसा घर नहीं मिला जहाँ डेथ ना हुई हो। It means you have to accept the situation. इसका आपके बस में नहीं है। तो गुरु नानक जी भी कहते हैं कि जो चीज आपके बस में नहीं है उसका भाना मीठा लागे, please accept it. So that is the extreme. I am talking about extreme. Now we come to very simple other problems. आपका कुछ नुकसान हो गया, मनी लॉस हो गया, प्रॉपर्टी किसी ने धोखा दे दिया, आपको लूट लिया, आप बहुत उदास हो गए, रो, फिर क्या करेंगे आप? थोड़ी देर बैठिए, मैं आपसे पूछता हूं, ओके आपका पचास हजार का लॉस हुआ है, एज ए doctor आप एक अपनी आंख मुझे दे दीजिएगा, पचास हजार शायद मैं एक लाख दे दूंगा आपको। Are you ready? एक हाथ अपना दे दीजिएगा। So are you ready? No. It means जो आपका लॉस हुआ है सब कुछ नहीं लुटाया आपका, मेरा तो सब कुछ लुट गया, मैं तो बर्बाद हो गई। नहीं, ऐसा नहीं है, बहुत कुछ आपके पास है। Sit down, relax, jot down your blessings. आप ये देखिए कि लाइफ में आपके पास क्या कुछ है, अभी सब कुछ नहीं लुटा है। So thank God, thank your friends, thank your family, जो इतना कुछ अभी भी आपके पास बचा है। So that is another way to ease out your stress. अभी और छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स अभी है, आप थोड़ा देखिए कि दुनिया में क्या आपके साथ इतना अनहोनी हो गई कि आपका थोड़ा सा लॉस हुआ तो कंपेयर विद the others, भाई लोगों का तो बहुत कुछ खो गया। एक्सीडेंट, अभी कल ही मैंने एक न्यूज में देखा, about 14-15 lady gynaecologist, they were happily traveling after some conference en route they met with an accident and they all died. So many families totally up to. तो क्या आपका लॉस इतना बड़ा है? नहीं है ना। तो why you are stressed? छोटी छोटी प्रॉब्लम्स।
थोड़ा सा अभी प्रैक्टिकल टिप्स आपको बताता हूं, थोड़ा सा हंसना सीखिए। कहेंगे कि आसान, हमारा तो नुकसान हो गया, how can we laugh? Okay, थोड़ा फेक हंसी, मेक इट इज प्रैक्टिस, आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा स्माइल आ ही जाएगा। Okay, next thing, hug your people whom you love. आपकी वाइफ है, आपके बच्चे हैं जो आपको बहुत प्यार करते हैं, give them tight hug, give them a kiss, just it will really going to work out. Have you got a pet? नहीं तो गली में चले जाइए, छोटे छोटे पप्स मिलेंगे, छोटे छोटे डॉग्स मिलेंगे, share your love with them, that is really a stressbuster. थोड़ा सा एक प्यार किसी को बांट के तो देखिए कैसे आपको रिस्पॉन्स मिलता है, you will feel very happy. Okay, another way, now I come to some scientific ways. थोड़ी देर मेडिटेशन कर सकते हैं, मन को शांत, शरीर की एक्सरसाइज तो आप डेली करते हैं, 10-15 minute, just start it doing meditation, आंखें बंद कीजिए, start thanking God, maybe you will find it as a stressbuster. फिर अपने share your problems, don't keep it deep in your heart, discuss. हर एक से डिस्कस करने की बात नहीं करता हूं, but people who are really very close to you, there must be some people who really understand you and maybe they have some solution for you. Maybe they will make you realize कि this is not a big problem, it is not a big deal. अभी आप आजकल एक बहुत बड़ा stress चला है बच्चों के ऊपर, मेरे ग्रेड्स कम है, मेरा ये है, तो I think go back to the history. जितने भी बड़े सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं, राइट फ्रॉम धीरूभाई अंबानी, रिलायंस, जितने बिग क्रिकेटर्स हैं, जितने बड़े एक्टर्स हैं, did they all score about 90%? I don't think so. Singers, dancers, find your talent which is hidden in you, उसको थोड़ा एक्सपोज कीजिए। You will, I think, be appreciated by the people and that will give you happiness, that will be great stressbuster. Find some hobby. Painting कर सकते हैं, डांस कर सकते हो, सिंगिंग कर सकते हैं, और नहीं तो थोड़ा सा बच्चे के साथ हंसीए, छोटे बच्चों के साथ, जस्ट ऐसे ही मजाक कीजिए, कपिल के कॉमेडी चैनल देखिए। Again these are all stressbusters. तो मैं आपको ये छोटा छोटा टिप्स आपको सिर्फ इसलिए बताया कि बहुत सारी चीज़ें आपके अपने हाथ में हैं, बहुत सी चीज़ें आपके हाथ में नहीं हैं। जब बहुत सी चीज़ें आपके हाथ में नहीं हैं तो nutshell is accept the situation and move ahead.
और जो सिचुएशंस आपके हाथ में हैं, then try to find out solution of your own, from your close friends, from the experienced people in your family, and then move ahead और be happy. और कुछ भी नहीं बन पाता, जब आपको लगता है नींद भी नहीं आ रही है, आपको अलग-अलग बुरे-बुरे थॉट्स आ रहे हैं, बुरे-बुरे ड्रीम्स आ रहे हैं, और रियली यू फील कि no, nothing is working out, then maybe I will suggest without any hesitation, walk to your family doctor, walk to a psychiatrist, meet him, tell him clearly what is troubling you, and you will find a solution. And that is what. So with all this positive note, I want to see, smile, dance, laugh, meditate, eat well, do exercise, and hug your people, love your people, and remove the stress in your life. Thank you. Jai Hind.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।